हमें इंटीग्रेट करना है एक्स अपॉन में वन प्लस साइन एक्स को, ठीक है। तो पी फोर अप्लाई करते हैं, तो जहाँ पे भी एक्स होगा वहाँ पे हम क्या करेंगे, ए माइनस एक्स पुट कर देंगे, यस और नो, तो कर दो, यही कहती है हमारी पी फोर। तो ज़ीरो टू पाई, जहाँ पे भी एक्स होगा वहाँ पे क्या करना है हमें, ए माइनस एक्स करना है। ए हमारा क्या है, पाई है, तो पाई माइनस एक्स अपॉन में one plus sine pi minus x, इसे कुछ मान लो ये हमारा आई है, ठीक है। तो जो नया आई आया वो ये आया। अगर मैं इसे सेपरेट करता हूँ तो I is equal to क्या आएगा मेरे पास, ज़ीरो टू पाई सेपरेट कर रहा हूँ बस मैं, तो पाई अपॉन में one plus sine, sine one eighty minus x क्या आएगा हमारे पास, साइन एक्स क्या आएगा, सेकंड क्वाड्रेंट है, साइन पॉजिटिव होगा, ठीक है। फिर क्या है, माइनस है, डी एक्स लिख देते हैं, फिर माइनस है तो माइनस लिखा, zero to pi x upon में one plus sine ninety minus x sine x होता है, साइन एक्स डी एक्स, ठीक है। अब ये देख के पता चल रहा होगा, अगर आपको ध्यान से देख रहे होगे तो, कि ये वाला अगर मैं ऐड करता हूँ इसके साथ, आई प्लस आई करता हूँ तो ये जो है कैंसिल हो जाएगा, यस और नो। तो कर दूँ ऐड ये, इसको फर्स्ट मान लो, इसको सेकंड मान लो, on adding first and second, तो फर्स्ट प्लस सेकंड ऐड कर रहे हैं हम, तो हमें क्या मिलेगा, two I is equal to, ये क्या है हमारे पास, zero to pi x upon में one plus sine x d x, और ये क्या है मेरे पास, zero to pi pi upon में वन प्लस साइन एक्स, और ये क्या है, minus zero to pi x upon में one plus sine x d x, ठीक है। सेम सेम, ये पॉजिटिव है नेगेटिव है, कट गया, तो बचा क्या मेरे पास, two I is equal to integration of pi तो कांस्टेंट है बाहर निकालो, तो नीचे क्या है मेरे पास, वन प्लस साइन एक्स। बताओ इसे कैसे इंटीग्रेट करेंगे, ये तो इंटीग्रेट होगा नहीं, है ना। तो एक काम करते हैं, डिनोमिनेटर में जो भी है उसे गायब करने के लिए एक ही चीज़ दिमाग में आ रही है कि मैं ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर लूँ sine one minus sine x से, कर सकता हूँ, ऊपर नीचे दोनों जगह कर दिया हमने, तो कोई दिक्कत तो आएगी नहीं। अब यहाँ पे क्या बन रहा होगा, ए प्लस बी इंटू में ए माइनस बी, मतलब a square minus b square, है ना। तो ये क्या आ गया मेरे पास, पाई ज़ीरो टू पाई, ऊपर क्या है मेरे पास वन माइनस साइन एक्स, नीचे क्या आएगा मेरे पास वन का होल स्क्वायर मतलब वन माइनस साइन का whole square sine square x d x.
तो यहाँ से मेरे पास क्या आ गया, two I is equal to ये वाला पाई, फिर इंटीग्रेशन ज़ीरो टू पाई, ऊपर क्या है वन माइनस साइन एक्स और नीचे क्या है one minus sine square x, जो कि इक्वल होता है कॉस स्क्वायर एक्स के। किसी को डाउट हो तो बता दूँ, ये वाला फॉर्मूला है जो आप बहुत बार देख चुके हो, sine square x plus cos square x is equal to one. वहाँ से one minus sine square x की वैल्यू क्या आएगी, कॉस स्क्वायर एक्स आएगी, डी एक्स। अब सेपरेट कर लो इसे, ठीक है। हम आंसर तक पहुँच चुके हैं, आंसर हमारे सामने है। अब zero to pi one upon में कॉस स्क्वायर एक्स, फिर माइनस है तो माइनस साइन एक्स अपॉन में कॉस स्क्वायर एक्स और फिर डी एक्स। चाहो तो सेपरेट कर लो इसे ताकि करने में थोड़ा सा इजी लगे, बिना सेपरेट किए भी हो जाता है आराम से, लेकिन आपको समझ में आए इसे सेपरेट कर लेता हूँ। Zero to pi one upon में कॉस स्क्वायर एक्स क्या होगा, सेक स्क्वायर एक्स होगा, फिर डी एक्स, फिर माइनस है तो माइनस पाई से भी मल्टीप्लाई करना पड़ेगा इसमें, तो pi zero to pi sine upon में कॉस क्या होता है, टेन होता है, और एक कॉस बच जाएगा क्योंकि नीचे कॉस स्क्वायर है, तो उस कॉस को ऊपर ले जाओ तो सेक हो जाएगा, तो टेन एक्स इंटू में सेक एक्स। किसी को डाउट तो नहीं है कि मैंने इसे ये कैसे लिख दिया? देखो साइन अपॉन में कॉस टेन, नीचे क्या है कॉस स्क्वायर एक्स है, एक कॉस बच जाएगा, वो कॉस ऊपर गया तो वन बाय कॉस होता है हमारा सेक होता है, तो सेक एक्स आ गया, ठीक है। इसका भी फॉर्मूला होता है और इसका भी फॉर्मूला होता है। सेक स्क्वायर एक्स का इंटीग्रेशन क्या होता है हमारे पास, टेन एक्स होता है, और integration of tan x sec x क्या होता है हमारा, बताओ, सेक एक्स होता है, ठीक है। दोनों के फॉर्मूले हमारे बुक में लिखे हुए हैं तो हमें यहाँ पे दिक्कत नहीं आएगी। इसकी जगह पे लिखने वाला हूँ मैं टेन एक्स, कहाँ से कहाँ तक इंटीग्रेट करना है, हमें ज़ीरो से पाई करना है, फिर माइनस है तो माइनस पाई का पाई, और integration of tan into sec x क्या होता है हमारा, सेक एक्स होता है, ठीक है। ये सेक एक्स का फॉर्मूला है। उसके बाद zero to pi d x, ठीक है, इसे इंटीग्रेट करने पे क्या मिला हमें, सेक एक्स मिला, इसे इंटीग्रेट करने पे क्या मिला हमें, टेन एक्स मिला। अब बस वैल्यूज़ को पुट कर दो, आपका आंसर आ जाएगा। तो यहाँ पे मेरे पास क्या आ गया, two I is equal to, यहाँ पे, अ, अपर लिमिट पुट करो तो टेन पाई की वैल्यू क्या होती है, ज़ीरो होती है, फिर माइनस टेन ज़ीरो ज़ीरो होता है, तो ये तो ज़ीरो हो गया, फिर माइनस तो माइनस पाई का pi, sec pi, sec pi क्या होगा हमारे पास, ये हो गया हमारे पास थर्ड क्वाड्रेंट, तो माइनस वन आएगा, ठीक है। और ये, अ, सेक ज़ीरो क्या होता है हमारा, जी, अ, वन होता है ना, हाँ वन होता है, तो माइनस वन, ठीक है। तो ये क्या आ गया मेरे पास, two I is equal to, two I is equal to minus pi, और ब्रैकेट में क्या है, minus one into minus one, मतलब माइनस का टू, तो two I is equal to two pi आ गया, टू से टू कैंसिल, तो हमें क्या मिला I is equal to pi, ये हमारा आंसर आ गया। ओके।